नमस्कार, आप देख रहे हैं enn bharat और मैं हूं आपके साथ ज्योति। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और Rajasthan में मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति करके भाजपा ने हर किसी को चौंका दिया। तीनों ही राज्यों में सीएम फेस को लेकर लोगों में बहुत ज्यादा उत्सुकता थी। वजह थी यहां पर shivraj singh chouhan, रमन सिंह और vasundhara raje जैसे दिग्गज नेताओं और पूर्व सीएम की मौजूदगी। हर किसी के मन में सवाल था कि भाजपा क्या इतने बड़े नेताओं को साइडलाइन करने का रिस्क लेगी, और भाजपा ने ये रिस्क लिया। बीजेपी आलाकमान ने इन तीनों को किनारे करते हुए नए नामों के ऐलान करके हर किसी को चौंका दिया। भाजपा ने Rajasthan में vasundhara raje की जगह पर भजन लाल शर्मा को मुख्यमंत्री बनाया। मध्य प्रदेश में shivraj singh chouhan की जगह पर मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया गया। वहीं छत्तीसगढ़ में रमन सिंह की जगह पर भाजपा ने विष्णुदेव साय पर भरोसा जताते हुए उन्हें प्रदेश का मुखिया बनाया। हालांकि छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम रमन सिंह को पार्टी ने विधानसभा स्पीकर बनाकर कुछ रोल तो दिया है, उनके पास कहने को तो संवैधानिक पोस्ट है ही, लेकिन vasundhara raje और shivraj singh chouhan सबसे ज्यादा घाटे में रहे हैं, क्योंकि उन्हें पार्टी आलाकमान ने कोई भी पोस्ट नहीं दी है। अब वो दूसरे विधायकों की तरह बस विधायक हैं। मंगलवार को ही shivraj singh chouhan ने कहा था कि वह 2024 की तैयारियों में जुट गए हैं, लेकिन उनके दिल्ली जाकर कुछ मांगने से अच्छा है मरना बेहतर है।
एक बात मैं बड़ी विनम्रता के साथ कहता हूं कि अपने लिए कुछ मांगने जाने से बेहतर मैं मरना समझूंगा, वो मेरा काम नहीं है।
तो ऐसे में अगर shivraj singh chouhan और vasundhara raje के भविष्य पर नजर डाली जाए तो हो सकता है कि ये दोनों चेहरे भविष्य में ना देखने को मिले। इन दोनों नेताओं के राज का अंत हो गया है। हो सकता है कि इनके राजनीतिक भविष्य का भी अंत हो जाए। वहीं दूसरी और सबसे ज्यादा प्रबल संभावना के बारे में चर्चा करें तो हो सकता है कि वसुंधरा और शिवराज केंद्र में दिखाई दे, क्योंकि बीजेपी में माना जाता है कि पार्टी देखती है कि किसने संगठन के लिए कितना और संगठन को मजबूत करने का काम किया है। इसके बाद उस नेता को उसका इनाम भी मिलता है। 2023 के चुनावों में शिवराज ने जी तोड़ मेहनत की, जबरदस्त कैंपेन किया और पार्टी को बड़ी जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई, लेकिन उन्हें इसके मुताबिक इनाम नहीं मिला। सवाल बड़ा है, 5 बार के सांसद, 6 बार के विधायक और 4 बार के मुख्यमंत्री रहे शिवराज की आगे की राह क्या होगी, और इसका जवाब शायद केंद्र की राजनीति है। पार्टी ने उन्हें प्रदेश में तो कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी है। ऐसे में संभावना है कि बीजेपी आलाकमान उनकी पॉपुलैरिटी का फायदा उठाते हुए उन्हें लोकसभा चुनाव में उतारे। आपको बता दें कि shivraj singh chouhan पहले भी केंद्र में रह चुके हैं। अब बात करते हैं vasundhara raje की। Rajasthan की महारानी vasundhara raje को भी भारतीय जनता पार्टी ने Rajasthan में पूरी तरह से किनारे कर दिया है। हालांकि चुनावों से पहले भी पार्टी इन्हें इग्नोर ही कर रही थी। चुनाव प्रचारों में भी भाजपा के दिग्गज नेता उनसे दूरी बना रहे थे और अब नई सरकार में भी उन्हें कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई है। वह आम विधायक जैसी ही हैं। तो अब राजनीतिक ज्ञाताओं की माने तो हो सकता है कि बीजेपी उन्हें केंद्र में कोई मौका दे दे, क्योंकि वसुंधरा की Rajasthan में अब हर जाति में पकड़ है। वसुंधरा पांच बार सांसद और दो बार Rajasthan की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। हो सकता है कि पार्टी उन्हें फिर से सांसद का चुनाव लड़वाए और उनके नाम के सहारे Rajasthan में खुद को और मजबूत करने की कोशिश करे, क्योंकि Rajasthan में कई सांसदों को बीजेपी ने चुनाव लड़वाया है और अब वह विधायक हैं। ऐसे में केंद्र की राजनीति में इनका जाना तय माना जा रहा है। तो अब गौर से देखा जाए तो shivraj singh chouhan और vasundhara raje का भविष्य केंद्र की राजनीति की ओर ही जाता दिख रहा है। बाकी आगे इनका भविष्य क्या होगा ये तो भाजपा आलाकमान तय करेगा। आज के लिए इतना ही। मैं जल्द लेकर आऊंगी Rajasthan की राजनीति से जुड़ी और बड़ी खबरें। तब तक के लिए देखते रहें सिर्फ enn bharat। नमस्कार।